So when you are going to book your test, क्या सिटी मैटर करता है, क्या जगह कोई वेन्यू मैटर करता है कि नहीं करता? काफ़ी दिनों से मुझे ये मैसेजेस आ रहे हैं, कमेंट्स भी आ रहे हैं कि सर कौन सा वेन्यू बेस्ट है, कहाँ पे हम पेपर दें। पंजाब की अगर बात करूँ तो जैसे मैं बठिंडा में टीच करता हूँ, तो यहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं वो जाते हैं पेपर देने मोगा, मोगा के स्टूडेंट जाते हैं लुधियाना, लुधियाना के स्टूडेंट्स आते हैं बठिंडा में। मतलब ये एक तरह की मिथ बनी हुई है, लेकिन एक और REALITY है जो इससे काफ़ी दूर है। It was in 2018 one of my students booked his test, और वो बेसिकली है तो पंजाब से, लेकिन उसने अपना टेस्ट बुक करा था जयपुर राजस्थान में, और उसने बोला कि सर वहाँ पे बैंड बढ़िया दे देते हैं। तब मुझे भी इतना नहीं पता था, मैंने कहा चलो ठीक है लेट्स सी। और उसकी स्पीकिंग इतनी खास नहीं थी, 5.5 के अराउंड थी। उसने जब पेपर दिया और आके मुझे बताया कि ठीक है स्पीकिंग ठीक ठाक थी, काफ़ी मतलब बढ़िया नहीं बोल सकते। और जब उसका रिजल्ट आया it was shocking, he got 6 each, यानी कि सभी में 6 आए थे। तो अगर इस बेस पे देखें तो yes of course it matters, but only in speaking. बाकी हर जगह पे आपके जो क्वेश्चंस हैं वो सेम रहते हैं, ए टू जेड सारा सेम होता है, कहीं चीटिंग नहीं होती। लेकिन स्पीकिंग के केस में थोड़ी बहुत ही चेंजेस होती हैं। कैसे, अभी आपको मैं एक एग्जांपल देता हूँ। सपोज़ आप दिल्ली जा रहे हो, ठीक है, दिल्ली में क्या है, काफ़ी जैसे आपको पता है स्पीकिंग का लेवल थोड़ा हाई है, क्योंकि वहाँ पे जो कम्युनिकेशन जो है वहाँ की, most of the people in Delhi talk in English है ना, उनकी जो कन्वर्सेशन रहती है वो इंग्लिश में रहती है, और उनका जो लेवल है, अगर हम जैसे बात करें कि एक सिटी की, एक विलेज की, उससे थोड़ा सा अप है कम्युनिकेशन के मामले में। सो 10 स्टूडेंट्स जो है दिल्ली के वो एग्जामिनर के पास गए, ठीक है। इलेवेंथ नंबर में मेरे जैसा बंदा बठिंडा से गया, ठीक है, वहाँ पे स्पीकिंग देने। सपोज करो मेरी स्पीकिंग बहुत खास नहीं है सपोज, ठीक है, और एग्जामिनर का जो लेवल है ना, एक मतलब सोचने का, बैंड स्कोर देने का, वो सेट हो चुका है। पहले के जो 10 स्टूडेंट्स दिल्ली के आए थे जिनका कम्युनिकेशन लेवल बहुत बढ़िया था, स्किल्स काफ़ी बढ़िया थे, और उनका जो लेवल है एग्जामिनर का उन पे सेट हो गया कि हाँ अगर वो 7 या 6.5 बैंड वाले थे, और अगर कोई विलेज स्टूडेंट जाता है या फिर स्टेट बोर्ड का स्टूडेंट जाता है तो थोड़ी सी मुश्किल आ सकती है, क्योंकि एक जैसे बोलते हैं ना कट ऑफ, वो पहले से ही सेट की हुई है उसने एग्जामिनर ने। और दूसरे केस में क्या होता है, सपोज राजस्थान में स्पीकिंग हो रही है, एक फॉरेनर आया, ठीक है, वहाँ पे क्या है 10 बंदों ने जो कि राजस्थान से हैं सपोज करो, ठीक है, उन्होंने स्पीकिंग दी है, या फिर विलेज से हैं जिनका लेवल मतलब इतना बढ़िया नहीं है, तो उसका जो लेवल है उन पे सिक्स सिक्स करके सेट हो गया, ठीक है। पहले 10 बंदे वहाँ के थे और सबकी स्पीकिंग बराबर थी, तो उसका लेवल सेट हो गया छः, साढ़े छः, छः तक वो दे रहा है, ठीक है। और एक बंदा आता है दिल्ली से, और ये मेरी गारंटी है कि वो दिल्ली वाला जो बंदा है वो 7.5 तक लेके जाएगा वहाँ से। ये सारी जो बातें हैं ना कट ऑफ या फिर लेवल सेट होने की है, पहले जो 10 बंदे, पहले जो 12 बंदे आए थे उनका क्या लेवल था, एक बार लेवल सेट हो गया उसके बाद आपको उसी हिसाब से बैंड मिलेंगे। सो, ये काफ़ी बार मैंने नोट करा है, मतलब जो भी स्टूडेंट्स मेरे पास आते हैं जो राजस्थान से पेपर देते हैं ऑफलाइन ऑनलाइन, ठीक है, उनका स्कोर काफ़ी बढ़िया रहता है स्पीकिंग के मामले में तो खासकर। तो एक तरफ ये मिथ है और दूसरी तरफ ये REALITY है। आपका क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। Thank you for watching.